पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है हसन आपकी खितमत में अर्दू महफिल ब्लॉकियार्ट लेके हाजर है और आज फर्वरी की बारा तारिख है तक्रीबन साड़े ग्यारा बारा के आसमाज का कुछ वक्त है और आज जनाब पीर्जादा गासिम को पढ़ने का दिल जाए एक बहुत ही अच्छी गज़त है इनकी शोले पे जुबा ये इनका एक मजमुवा है दो मजमुवा में से ये एक है जिसमें एक बहुत ही बहुत ही पावर्फुल और बहुत ही जबरतस्त मजबूत गज़त है ये मैं आपके इस खिदमत पे पेश करना चाहता हूँ लेकिन इससे पहले एक डिस्क्लेवर कहे लिए ये क्या अभी हमने ओके यहां इसके भी उड़ जाने का ठाव है उड़ गए तो उड़ गए है पिछला प्रोग्राम हमने दरसे इसमें एक तर्टीब बदली थी और आगे भी करेंगे इंशालला तर्टीब ये थी उसके अंदर के हम ऑनलाइन किसी ना किसी शायर को किसी अधीव को आनलाइन लेंगे और उससे कुछ बात चीज़ करेंगे हम सुद भी सीखेंगे और आप लोगों को भी मज़ा आएगा कुछ सुनने का नया सीखने का मौका मिलेगा वो प्रोग्राम तो बहुत अच्छा हुआ उसकी रिकॉर्डिंग इतनी जटियल रिकॉर्डिंग हुई कि मैं आपसे बयान नहीं कर सकता मतलब अफसोस नाक रिकॉर्डिंग थी वो तकनीकी उसके अंदर कुछ प्रावलम हुई आडियो बहुत ही फीड़बैक में चला ग उर्दू अदब का बहुत अच्छी तारीख का इल्ब रखती हैं उर्दू अदब की उन से बात कर रहे थे हैं तो उनके जो जवाबात थे वो तो अपनी जगह पर बिल्कु सही थे हावाल में थोड़ी बहुत सरावी थी वो तकली की वज़े से लेकिन मेरे सवालात नहीं जा पा रहे थे तो पता ही नहीं चला थे वो किस सवाल का क्या जवाब दे रही हैं एडिवे लॉंग स्टोरी शॉर्ट के अगला प्रोग्राम हमारा दुबारा होगा मेरे दोस्त आरिफ इमाम के साथ और आरिफ का प्रोग्राम इंशालला होगा इस सैटेंड एबो और सु अगर उसमें भी कोई खराबी हुई तो हम फिर रोक के दुबारा शुरू करने की कोशिश करेंगे पहर कैफ यह टीधिंग प्रोग्लम्स हैं और जब तक टीधिंग प्रोग्लम्स नहीं रभा हो जाती हम लगे रहेंगे उस जिस्तुजू के अंदर उस काम को करने में तो इतना सिर्फ बताना था आपसे के पिछले प्रोग्राम के लिए माफी और उसको डिलीट मैंने इसलिए नहीं गी है ताकि आप लोगों को अंदाज राए कि यह मारा पहला प्रोग्राम था और इसके अंदर सामियां और गल्दियां अगर हैं सो हैं तो दैस बार हैं जनाब तो बहुत देजे उस्ताद माना भी आ रहा है और टूपी उरने का भी पूरा पूरा सब्रा है उड़की टूपी दूड़की पेशखित मैं अब हर्फ तमन्ना को समात न मिलेगी इसमें अलफास मुश्किल भी आएंगे मैं सारे अलफास की वजाहत भी नहीं करूंगा ले समात न मिलेगी पेचँ कि अगर खाब तो हम थे क्यांत न मिलेगी अब हर्फ तमन्ना को समात न मिलेगी इसमात कहते हैं सुनवाई को सुन्ने को हर्फ तमन्ना को समात न मिलेगी बेचोगे अगर खाब तो कीमत न मिलेगी क्या मतल़ लिखती है साथ क्या मतल़ लिखती है तश्हीर के बाजार में ऐ ताजा खरीदार तश्हीर के बाजार में ऐ ताजा खरीदार जिवाईशे मिल जाएंगी खामत न मिलेगी जबाईशे मिल जाएंगी खामत न मिलेगी एक से एक शेर लिखा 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 जाएंगी सदियां, यूं वक्त तो मिल जाएगा, महलत न मिलेगी。 अब देखिए आईने के सामने खड़े हूं कि अपनी जिन्दगी का शेर है के नहीं है, मेरी जिन्दगी का शेर है के नहीं है। लम्हों के ताकुब में गुजर जाएंगी सदियां यूं वक्त तो मिल जाएगा महलत न मिलेगी वाह सोचा ही न था यूं भी उसे याद करेंगे सोचा ही न था यूं भी उसे याद करेंगे जब उसको भुलाने की भी फुरसत न मिलेगी जब उसको भूलाने की भी फुरसत न मिलेगी सोचा था सोचा ही न था यूँ भी उसे याद करेंगे जब उसको भूलाने की भी फुरसत न मिलेगी वाह इसमें एक लफ़ आ रहा है कारेजिया इश्क कारेजिया कहते हैं उस चीज़ को वो काम जिसके कोई fruit ना हो, फीटाल, exercise उससे कुई आपको मुणा नहीं कोगा कारेजिया इश्क यानि इश्क का वो काम जिसके अंदर कुछ आपको मिलना नहीं है शेर सरे ताउम्र वोही कारेजिया इश्क रहायाद ताउम्र वही कारिजिया इश्क रहायाद हाला के ये मालूम था उजरत नमिलेगी खाला के ये मालूम था उजरत नमिलेगी उजरत इज़ाद की दिहाडी सैलरी वेजिस ताउम्र वही कारिजिया इश्क रहायाद हाला के ये मालूम था उजरत नमिलेगी ताबीर नजर आने लगी खाब की सूरत ताबीर क्या होती है खाब का जो आप मतलब निकालते हैं कि अच्छा मैंने ये खाब देखा तो ये उसका मतलब होगा वो है उसकी ताबीर अब वो ये कह रहा है कि ताबीर नजर आने लगी खाब की सूरत अब खाब ही देखोगे बशारत न मिलेगी पशारत कहते हैं खुशकबरी हो गुट नियूस अब तुम खाब ही खाब देखते रहोगे ये तुम्हारे लिए सच नहीं हो ना इसमें कोई खुशकबरी नहीं मिल दी ताबीर नजर आने लगी खाब की सुरत अब हाब ही देखोगे, वशारत ना मिलेगे. आकरी शेर है और ये हमसब का शेर है. और जब मुद्रम प।। फ्रजाथा गासिम साहब पढ़ते हैं, तो वो भी यही कहते हैं, अखे ये हमसब का शेर है. आईना सिफ़त, वक्त, तेरा हुस्न है हम लोग ये वक्त जो है रिफलेक्शन है ना हमारा आईना है वो कह रहे हैं कि आईना सिफ़त, वक्त, तेरा हुस्न है हम लोग कल आईने तरसेंगे ये सूरत न मिलेगी कल आईने तरसेंगे तो सूरत न मिलेगी आई न स्थफ़त वक्त तेरे हुस्न है हम लोग, कल आई ने तरसेंगे तो सूरत ना मिलेगे। जनाब-पीरजादा-पासिप इंतहाई खुब्सूरत इंसान शकल में इंतहाई खुब्सूरत इंसान अपने गिर्दार में मुरे बहुत ही पसंदीदा शायरों में beef लगादा-पासिप बस आज यही तक है मामला इंशालना खत्म करते हैं हफ़ते को सुभा 11 बजे हफ़ता सैटरडे हिस्टन टाइम सुभा 11 बजे जरूर कोशिश कीजेगा कि फेस्बुक पे आप ट्यून इन कर सकें और आरिफ इमाम के साथ हमारी कुछ बातचीत होगी और आरिफ इमाम के बारे में क्या बताएं आपको मौलाई है, मलंग है, दर्वेश है, सूफी है, शायर है और हमारा ये बुकतर के वो हमारे दोस्त है तो हमारे दोस्त हैं इस वजे से वो हमको ये मौकत दे रहे हैं कि हम उनके साथ कुछ बैठके बाते कर सकें, कुछ सीख सकें उन से, कुछ उनकी सुने कुछ अपनी सुनाएं, आप भी उसमें शामिल हो जाईएगा, बड़ी इनाएं, फियमालिल्लाह, यार जिन्दा, सुभवत बाद,